हलो हमारी बात अभी अनिकेत जी से हो रही है अच्छा आपने अपने फेस्वुक हैंडल से कल एक वीडियो पोस्ट किया था और फिर आज उस वीडियो के बाद देख रहे हैं आपका एक दूसरा पोस्ट आया है इस संब्ध में आप क्या करना चाहेंगे देखिए हम लोग ए हम लोग का काम है क्या हम लोग कहीं पे जाते हैं तो अच्री गुनबक्ता वारी चीज मिले अच् Leanne भी लाएं इधर कीरेशेल वाला विडियो मिला था क्योंकि हम लोग में जाते रहते हैं तो अंच्छीज करेंगे कि जहां पे भी खार हैं साफ सब्स मि कि यह जो वीडियो था यह था तीप सिखा रूडवाले का और कहा गया कि उसका जो टाइनिंग एरिया है वहाँ पर उसको शिशा से पैट कल दिया जाएगा ताकि बाहर से कोई किया मकूल अंदर ना आगे वह किया कहां से आया इसकी जानतारी हमाले पास नहीं है लेकिन उनका जो काना हुआ कि वहां पर एक पेर है उसमें एक मद्वक्की का वो फटा लगा हुआ है उसी से आकल की किरासा लेकिन अब अस्वासन दिया गया है कि वह इनके जितने लिए स्टोर हैं सब के डैनिंग एरिया को सीशा वाले गलास से घेल दिये जाएंगे ताकि बहर से किसी बितला क uniform की भटाइ में आ करते ना परेख तो हम लगा की नहीं अगर कोई भी अब्साइब अपनी गलती को मानगा आ थो अगर कोई अच्छा आ काम कर ला है तो अच्छा आम को दिखाना चाहिए गलब किया तो हम उसका बिरोद भी किए उसका वीडियो भी हमारे आइडी पे है लेकिन वो जब अच्छा का सौसन दे रहे हैं कि हम अपनी गल्टी को शीकालते हैं और इसमें हम सुधार लाएंगे इसलिए हमको लगा किए इसला का पोस्ट करना चाहिए देखिए अभी सोसल मीडिया पे यह मेंटर पूरा उसके बाद लोगों का जो रियक्सन है उसमें तरह-तरह की बातें सामने आ रही है जैसे इनको धंकाया गया सेटलमेंट हो गया मैनेज हो गया बात से मुकर गए तो इन सब चीजों कितनी सत्यता है आप क्या करते हैं देखिए घंसाम जी शेतलमेंट को मतलब होता है कि अगर management कलता यानि को धमकाता या रूपिया देता तो हम उस वीडियो को डीट करते हैं सबसे पहले लेकिन आपने देखा हुआ कि वीडियो हमाले Facebook प्रोफाइल फे जैसे था उसे ही है उसमें हमने कोई treatment नहीं किया है वह गलती थी वह गलती कि हमने उनका विरूध किया लेकि किसी विटलर का हमको नहीं धमकाया गया है नहीं हम पर दवाब बनाया गया है मुझे क्योंकि एजिक customer क्योंकि हम रंगाराम में जाते थे और आगे भी जाएंगे गल्ती हुई सुधार का बात किया गया और सुधार किया भी जाएगा जिस अनुसार से मुझे कर कहा गया था कि मैं हम बहतर सुधार करेंगे उसमें तो सुधार किया भी जाएगा नहीं हमें कोई रुपिया दिया गया या हमको धमकी दिया गया रुपिया दिया जाता तो हम यो आपने अपने इडियू से या फिर आपको किसी से मिला लें कि आपने देखा होगा है इसमें सुरू में ही लिखा वीडियो है रिवेटो आपको भिचुन इंटरनेट पर ही प्राब्त हो था अस्साब का हाना है हाँ हाँ ये भी हमको प्राफ्ट हुआता क्योंकि हम लोग गंगाराम के सुप्षिंटा के हुआ जाते हैं खाते हैं तो हम लोग अगर किसी भी जगा पर जाते हैं खाते हैं तो आपका एगर कुछ खामिया दिखती है तो हम लोग को बिरूद करना परता हैं वहाँ पर कोई तो अभी आप क्या कहना चाहेंगे कि अब सब कुछ ठीक हो जाएगा अगर आकों को सिकायत नहीं मिलेगी क्योंकि मैंने देखा है सोसल मीडिया के बैडियेंट प्लेटफॉर्म जितने भी जहां पे भी यह मेटर चल रहा है वहां पे अलग अलग छेत्र के लोग अपनी अप दिकांस लोगों का मिनेजमेंट से बेरुखी है या फिर नाखू से या फिर और भी बहुत सारा उनका टिपन्नी है तो आप अभी क्या कहना चाहरे है कि आप इस चीज की गारंटी लेंगे कि जो मतलब आपने वीडियो पोस्ट किया वैसा वाकिया फिर नहीं होगा या फि स्टोर को रन कर रखाना तोरा से डिफिकल्ट होता है हम लोग एक बना करके देजिते हैं उसके साथ है जो टीम में वह अपना काम करती और टीम में सभी लोग नहीं होते हैं और टीम से चूक हुई जिनका खमियाजा उनको भूरतना करता है नहीं आपने बात की है तो हम यह जानना चाहेंगे कि क्या मतलब गंगारम मेनेजमेंट जो अपना आउटलेट बाटता है फिर बाटने के बाद से उसका मतलब खत्म हो जाता है या फिर वहां पे स्वक्स्ता गुनबत्ता आदी की वी रेंडमली जांच की जाती है क्या यह चीज की जानकारी आपको मेनेज कोई जानकारी नहीं है इस संदल में हमारे उसे बातने हुई हमारे कीरी की संदल में बात वही थी और उन्होंने का कि हम डाइनिंग एलिया को पूरा कभरब कर देंगे ताकि आगे सिस्ता की चीकाइट नहीं आपाए चली ठीक है निकेजी बहुत बहुत धन्यवाद आपन समझेंगे और स्वता बीवेक के अधार पे वह सभी लोग अपने फैसला लेने के लिए स्वतंत्र हैं बस हम आपकी पक्ष को रखना चाह रहे थे कि इस पूरे मसले के पीछे आप क्या सोच रहे हैं आपका मेनेजमेंट से बात क्या हुआ है और फिलाल आगे किन चीजों क आश्वासन मिला है धन्यवाद अनके जी अधन्यवाद धन्यवाद धन्यवाद अपका रिश्ट